आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं धारणा सचदेव। पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने नए कृषि कानून को किसानों के हित में बताया, कहा भ्रम फैलाने वालों की सच्चाई देश के सामने आएगी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने डॉक्टरों से कोरोना के साथ दूसरी बीमारियों के इलाज में गंभीरता बरतने की हिदायत दी। कोविड दिशा निर्देशों के साथ मनाया जा रहा है गुरुनानक देव जी का पांच सौ इक्यावनवां प्रकाश पर्व। कार्तिक पूर्णिमा और देव दीपावली पर भी किया जा रहा है नियमों का पालन। और तेज धूप से दिन के तापमान में इजाफा, आने वाले दिनों में बढ़ेगा ठंड का असर। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने देश के किसानों को आश्वासन दिया है कि नए किसान कानून उनके लाभ के लिए लाए गए हैं और सरकार न केवल उन्हें बाजार के नए अवसर प्रदान करना चाहती है, बल्कि मंडी प्रणाली को मजबूत भी करना चाहती है। प्रधानमंत्री आज उत्तर प्रदेश में अपने संसदीय क्षेत्र की यात्रा के दौरान वाराणसी में एक जनसभा को संबोधित कर रहे थे। प्रधानमंत्री ने आरोप लगाया कि सुधारों के बारे में गलतफहमियां फैलाई जा रही हैं। उन्होंने कहा कि उनकी सरकार द्वारा किए गए किसी भी सुधार के विरोध में केवल अटकलों और गलतफहमियां फैलाने की एक नई प्रवृत्ति हाल ही में सामने आई है। उन्होंने कहा कि पहले छोटे किसान बाजार तक पहुंचने में सक्षम नहीं थे, लेकिन अब इन कानूनों से उन्हें अपने उत्पाद बेचने के लिए कई विकल्प मिलेंगे। रायसेन जिले के परसौरा के किसान चुन्नीलाल गौर ने नए कृषि कानून का समर्थन करते हुए कहा कि इसके खिलाफ भ्रम फैलाया जा रहा है।
केंद्रीय सरकार जो कानून अध्यादेश लेकर आई है किसानों के हित में है, इससे सभी किसान भाइयों को फायदा है। अब किसान अपनी फसल को स्वतंत्रता के साथ कहीं भी बेच सकता है, जहां अच्छे दाम मिलेंगे वहां अपनी फसल बेच सकता है। केंद्र सरकार का यह निर्णय किसान भाइयों के हित में है और मोदी जी किसानों का कभी बुरा नहीं करेंगे, अच्छा ही कर रहे हैं। अभी तक उन्होंने अच्छा ही किया है। जो लोग भ्रम की स्थिति फैला रहे हैं वो सही नहीं है।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने शहडोल में कुछ बच्चों की मृत्यु की घटना को गंभीरता से लेते हुए स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि इस घटना की जांच कर प्रतिवेदन सौंपा जाए। उन्होंने कहा कि यदि चिकित्सक और स्टाफ दोषी पाए जाएं तो ऐसे लोगों को दंडित किया जाए। श्री चौहान ने कहा कि कोरोना के अलावा अन्य रोगों से ग्रस्त रोगियों को, विशेषकर बच्चों में निमोनिया आदि की स्थिति पर नजर रखते हुए स्वास्थ्य विभाग का अमला चुस्त और चौकस रहे, जिससे इस तरह की घटनाओं की पुनरावृत्ति न हो।
देश में कोविड नाइन्टीन से ठीक होने वालों की दर तिरानवे दशमलव आठ एक प्रतिशत हो गई है। पिछले चौबीस घंटों के दौरान पैंतालीस हजार तीन सौ तैंतीस मरीज ठीक हुए हैं। इधर प्रदेश में कोरोना संक्रमितों की कुल संख्या दो लाख छह हजार से ज्यादा हो गई है। हालांकि इनमें से अब तक एक लाख सत्तासी हजार मरीज कोरोना को मात देकर अपने घर पहुंच चुके हैं। शहडोल जिले में कोरोना संक्रमण के दो नए मामले सामने आए हैं, जिससे जिले में संक्रमितों की संख्या अस्सी हो गई है। जबलपुर में पिछले चौबीस घंटों के दौरान नवासी मरीजों को स्वस्थ होने के बाद डिस्चार्ज किया गया। वहीं जिले में इकतालीस नए संक्रमितों का पता चला। होशंगाबाद में सोलह, अनूपपुर में पांच नए मरीज मिले हैं। वहीं अशोकनगर में तेईस और खंडवा में बारह मरीजों की छुट्टी हो गई। खरगोन जिले में उनतीस नए मरीजों के साथ कुल मरीजों की संख्या चार हजार चार सौ के पार हो गई है। मरीजों की बढ़ती संख्या के बीच सभी जिलों में जागरूकता के प्रयास भी किए जा रहे हैं। शिवपुरी में रोको टोको अभियान के तहत मास्क नहीं लगाने वालों के चालान काटे जा रहे हैं। जाने माने साहित्यकार और चिकित्सक पद्मश्री डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी ने प्रधानमंत्री के जन आंदोलन को अपना समर्थन दिया है। उन्होंने लोगों से दो गज की सुरक्षित दूरी बनाने, बार बार हाथ धोने और मास्क लगाने की अपील की है।
तो आपसे कहा जाता है कि जब आप बाहर निकलें, किसी से मिलें तो थोड़ा दूरी से मिलिए। ये एक नया सोशल नॉर्म है, वो भी बुरा नहीं मानेगा कि आप गले क्यों नहीं मिले। आप दूर से मिलिए, आप दूर से मिलके बात करिए, बात करते समय मास्क रखिए, मास्क पहनने का उचित तरीके हैं। हर दूसरे आदमी को जिससे आप मिलते हैं मान के चलिए कि वो तो कोरोना का ही मरीज है, ऐसा मान के चलिए। ये मत मान के चलिए अरे भाई साहब हैं, अरे ये तो सब इतने बड़े आदमी, इनको कहाँ से कोरोना होगा। वो भी कोरोना ला सकते हैं, आपका चपरासी भी घर में कोरोना ला सकता है, आपके घर में काम करने वाला ला सकता है, आपका सब्जी वाला कोरोना दे सकता है आपको। हर जगह माने कि हम जिससे बात कर रहे हैं वो कोरोना का मरीज हो सकता है।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएं, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें।
बुलेटिन में एक बार फिर आपका स्वागत है। गुरु नानक देव जी का पाँच सौ इक्यावनवां प्रकाशोत्सव आज देश भर में धूमधाम से मनाया जा रहा है। इस अवसर पर प्रदेश में भी गुरुद्वारों में खास सजावट की गई है। हालांकि कोरोना संक्रमण के चलते नगर कीर्तन और लंगर का सीमित आयोजन किया जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रकाश पर्व पर गुरुनानक देव जी को नमन किया है। अपनी ट्वीट संदेश में उन्होंने कहा कि गुरुनानक देव जी के विचार हमें समाज की सेवा करने और बेहतर जीवन के लिए प्रेरित करते रहे हैं। वहीं मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने लोगों को शुभकामनाएं देते हुए कहा कि गुरुनानक देव जी की दिखाई राह पर हम सब चलें। पूर्व मुख्यमंत्री और प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष कमलनाथ ने भी प्रदेशवासियों को प्रकाशोत्सव की शुभकामनाएं दी हैं। टीकमगढ़ में गुरु पर्व पर लंगर की जगह प्रसाद की पैकेट बांटने की व्यवस्था की गई है, जिससे कि भीड़ इकट्ठा न हो।
देवास में कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल के साथ गुरु नानक जयंती मनाई जा रही है। उधर जबलपुर में भी लंगर के बजाय प्रसाद के पैकेट का वितरण किया जा रहा है। गुना, आगरमालवा, होशंगाबाद, छिंदवाड़ा, शहडोल सहित सभी जिलों में प्रकाश पर्व पारंपरिक उत्साह के साथ मनाया जा रहा है। कार्तिक पूर्णिमा और देव दीपावली का पर्व भी आज पारंपरिक श्रद्धा भाव के साथ मनाया जा रहा है। इस अवसर पर प्रदेश की नर्मदा सहित विभिन्न नदियों में श्रद्धालुओं ने स्नान किया। जबलपुर में नर्मदा नदी के ग्वारी घाट पर श्रद्धालुओं ने स्नान कर पूजा अर्चना की और सुख समृद्धि की कामना की। वहीं होशंगाबाद में कार्तिक पूर्णिमा पर इस बार कोरोना संक्रमण के कारण बांद्रा भान में मेला नहीं लगा। हालाँकि श्रद्धालु पवित्र स्नान के लिए पहुँचे। देवास के नेमावर में भक्तों ने दीपदान किया। मंदसौर और आगर मालवा में भी कार्तिक पूर्णिमा के पर्व पर महिलाओं ने दीपदान कर सुख समृद्धि की कामना की। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आज रात आठ बजे प्रदेश की जनता को संबोधित कर महत्वपूर्ण संदेश देंगे। मुख्यमंत्री का संदेश दूरदर्शन सहित क्षेत्रीय चैनल्स और सोशल मीडिया पर प्रसारित किया जाएगा। हमारी श्रृंखला जानना जरूरी है के तहत हम कृषि विधेयक के संबंध में फैलाए जा रहे भ्रम और इसकी सच्चाई से रूबरू करा रहे हैं। कृषि कानून को लेकर झूठ फैलाया जा रहा है कि इससे मंडियों का अंत हो जाएगा, जबकि सच यह है कि मंडी व्यवस्था पहले की तरह जारी रहेगी। अब खबर मौसम की। कोई वेदर सिस्टम प्रदेश और आसपास सक्रिय नहीं रहने के कारण वातावरण शुष्क हो गया है। इससे रात के तापमान में अब और गिरावट आने के आसार बढ़ गए हैं। मौसम विभाग के अनुसार हवा का रुख उत्तरी बने रहने से दो तीन दिन तक ठंड के तेवर तीखे रहने की संभावना है। इसके बाद मौसम के मिजाज में एक बार फिर बदलाव होगा और ठंड से कुछ राहत मिलेगी। हालाँकि राजधानी भोपाल में तेज धूप खिलने से दिन के तापमान में बढ़ोतरी दर्ज की गई है। पिछले 24 घंटों के दौरान न्यूनतम तापमान 8 डिग्री सेल्सियस मंडला, नौगांव और ग्वालियर में दर्ज किया गया। जबलपुर से हमारे संवाददाता ने बताया है कि जिले में मौसम का मिजाज बदल रहा है। यहाँ रात में तेज सर्दी पड़ रही है, वहीं तीव्र धूप की वजह से गर्मी का एहसास हो रहा है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। भोपाल संभाग आयुक्त कवींद्र कियावत और रायसेन कलेक्टर उमाशंकर भार्गव ने जिले के ग्रामीण क्षेत्रों का दौरा कर लोगों से योजनाओं की हकीकत जानी। सिंगरौली में कोतवाली परिसर में आज जमीनी विवाद निराकरण केंद्र आयोजित किया गया। इसमें 40 मामले निपटाए गए। और राजगढ़ जिले की ग्राम पंचायत पिपलवे पुरोहित में आज किसान खेत पाठशाला का आयोजन किया गया। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नए कृषि कानून को किसानों के हित में बताया, कहा भ्रम फैलाने वालों की सच्चाई देश के सामने आएगी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने डॉक्टरों से कोरोना के साथ दूसरी बीमारियों के इलाज में गंभीरता बरतने की हिदायत दी। कोविड दिशा निर्देशों के साथ मनाया जा रहा है गुरुनानक देव जी का पाँच सौ इक्यावनवां प्रकाश पर्व। कार्तिक पूर्णिमा और देव दीपावली पर भी किया जा रहा है नियमों का पालन। और तेज धूप से दिन के तापमान में इजाफा, आने वाले दिनों में बढ़ेगा ठंड का असर। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। बुलेटिन के अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।